भाई साहब ये बॉलीवुड ही है ना, कभी सुधर ही नहीं सकते। आज मैं बात करूंगा एक ऐसे बॉलीवुडी एक्टर के बारे में जिसका नाम है विक्रांत मैसी, और करेंगे इसकी ऐसी की तैसी।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
इसकी एक फिल्म आई थी जिसका नाम है 12th fail, जो कि मुझे बहुत पसंद आई थी, हम सब ने काफी पसंद करी थी। मैंने इसका रिव्यू भी दिया था और बाकायदा विक्रांत की तारीफ भी करी थी कि इन्होंने बहुत अच्छा अभिनय किया है। लेकिन कहते हैं ना कि जरूरी नहीं कि एक अच्छा एक्टर एक अच्छा इंसान भी हो, तो वही चीज लागू होती है इस भाई साहब के केस के ऊपर। मतलब एक्टिंग में तो उन्होंने फिल्म फेयर अवार्ड जीत लिया, उसको कौन पूछता वैसे भी, बाकी सारे लोगों से भी प्रशंसा ले ली, लेकिन जहां पर आती है कैरेक्टर की, रियलिटी की, आइडियोलॉजी की, वो अब सामने आ चुकी है। तो भाई साहब इनके कुछ ट्वीट्स हैं पुराने जो कि वायरल हो चुके हैं, जिससे पता लगता है कि भाई साहब इनकी मानसिकता कैसी है। इस फोटो को ध्यान से देखिए, फोटो है यामी गौतम की, one of my favourite Bollywood actress, और इनके फोटो के नीचे comment करते हैं ये भाई साहब और लिखते हैं pure and pious like Radhe Maa. अब ये राधे माँ कौन राधे माँ है? ये राधे माँ है जो बीच में फेमस हुई थी अपने बेकार कारनामों की वजह से। अब ये राधे माँ को कंपेयर कर रहा है यामी गौतम से। क्यों भाई? जस्ट because यामी गौतम ने अपना ट्रेडिशनल ड्रेस पहन रखी है, शादी का जोड़ा पहन रखा है, रेड ड्रेस पहन रखी है, प्रॉपर रिचुअल्स फॉलो कर रखे हैं, तो तुम्हें उसमें मजाक सूझ रहा है, तो उसमें कमियां निकाल रहे हो, उसका मजाक उड़ा रहे हो। लेकिन फिर इसी comment के नीचे रिप्लाई आता है कंगना रनौत का, और वो क्या रिप्लाई करती है? विक्रांत मैसी कहां से निकला ये कॉकरोच, लाओ मेरी चप्पल। <laughs> ये, ये लाओ, मतलब यार कंगना जी ये गलत बात है यार, यार आप इतना नहीं करना चाहिए यार, हद होती है किसी चीज की भी। आप कैसे कंपेयर कर सकते हो यार विक्रांत मैसी को कॉकरोच से? मतलब कॉकरोच काफी अच्छे होते हैं यार इससे तो। <laughs> यही नहीं, इसका एक और ट्वीट है, इसमें इसने लिखा half baked potatoes and half baked nationality will only cause a pain in the gut, hashtag Kathua cash, hashtag shame. तो भाई साहब बड़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही है इस बंदे को। और फोटो क्या लगा रखी है, ध्यान से देखो, ये फोटो लगा रखी है इन्होंने श्री राम की और सीता माता की। और सीता माता क्या बोल रही है श्री राम को इस फोटो के अंदर? I am so glad I was kidnapped by Ravan and not by your bhakt. वाह, काश इस ताली के बीच तुम्हारा मुंह आ जाता। इस बंदे का यह कहना है कि सीता माता श्री राम को बोल रही है कि अच्छा हुआ कि मुझे रावण ने किडनैप किया, ना कि तुम्हारे भक्तों ने। मतलब ये बोलना चाहता है कि जो श्री राम के भक्त हैं वो रावण से भी बुरे हैं।
यार मैं भगवान की वजह से चुप हूं, वरना मेरे मुंह से जो अपशब्द निकलने वाले हैं ना, मैं कंट्रोल कर रहा हूं बस। बस क्या बताऊं मैं, आप समझ जाओ बस। तो ये तुम्हारी सोच है यार, इतनी घटिया सोच तुम भगवानों के बीच में लेके आ रहे हो। तुम्हारा मतलब ये समझ गया तुम्हारी बात में, जस्ट बिकॉज तुम्हारी फिल्में चली नहीं थी उस वक्त, तुम्हें काम नहीं मिल रहा था, तुम बेरोजगार थे, तुम्हें कोई पूछ नहीं रहा था, तो तुमने सोचा कि ऐसे ट्वीट्स करता हूं हिंदुओं के अगेंस्ट, सनातन के अगेंस्ट, देश के अगेंस्ट, ताकि मुझे हाइप मिले, लोग मेरे बारे में बात करें और मुझे आगे काम मिले। कोई काम, कोई पैसा अपने देश और धर्म से बड़ा नहीं होता। लेकिन इन Bollywood को कौन समझाए यार, इन्हें सिर्फ पैसा वही प्रिय है, वो दिख रहा है आपके ट्वीट्स को देखकर। और भी बहुत सारे ट्वीट्स है यार, ट्वीट किया है सीए के against, I stand with Jamia, इसने पता नहीं क्या क्या ट्वीट कर रखे हैं यार। इससे पता लगता है कि भाई साहब इनकी आइडियोलॉजी क्या है, इनकी विचारधारा क्या है, इनकी मानसिकता क्या है। जब आप धर्म के बारे में ऐसा बोल सकते हो, किसी ट्रेडिशन के बारे में ऐसा बोल सकते हो, किसी लड़की के बारे में ऐसा बोल सकते हो, तो मतलब क्या फायदा यार। आपने एक्टिंग अच्छी करी 12th fail में, हमने अप्रिशिएट किया, लेकिन ये जो बातें सामने आई है ना, इसके बाद पता लग गया कि भाई साहब हर इंसान ना दिखता कुछ और है, होता कुछ और है। चेहरों पर मास्क लगा के आता है इंसान, और वो मास्क ना कभी ना कभी हट जाता है और उसका चेहरा सामने आ जाता है, और वो चेहरा सामने आ चुका है। वो तो भला हो कि विराट कोहली ने अनाउंसमेंट कर दी कि उनके घर में बेटा हो गया है जिसका नाम अकाय रखा गया है, और सारा फोकस लोगों का वहां पर शिफ्ट हो गया। वरना <laughs> तुम्हारे, तुम्हें इतनी इतनी गालियां पड़ती ना, तुम्हें कोई यकीन नहीं है। नहीं नहीं, अभी इंटरव्यू में भाई साहब ने एक बात बोली, इन्होंने बोला कि मेरे पिताजी क्रिश्चियन हैं, मेरी माताजी सिख है, मेरा भाई 17 साल की उम्र में इस्लाम में कन्वर्ट हो गया, वो मुसलमान बन गया, और मैं वो खुद पता नहीं क्या है। भाई साहब <laughs> माना कि आपके घर के अंदर अमर अकबर एंथनी वाला सीन है, लेकिन एक बात ध्यान रखना, चाहे अमर हो, चाहे अकबर हो, चाहे एंथनी हो, इन सबका बाप किशन लाल ही है। तो जिस तरीके से आप सेक्युलर बनने का ढोंग रचा रहे हो, हिंदुओं को गाली बककर, उनका अपमान कर कर, वो सब ना सामने आ चुका है, नहीं छुपेगा, ये छुपता नहीं है बाबू, सब सामने आ जाता है और सब सामने आ गया है। वो बात अलग है। अब भाई साहब ने अपोलॉजी मांग ली, ट्वीट कर दिया कि मेरे से गलती हो गई, ये वो बहुत बड़ा लेटर लिखा इंग्लिश के अंदर। लेकिन वही बात है ना, खुद से माफी मांगना और किसी के दबाव में आकर माफी मांगने में बहुत फर्क होता है। तो आपने जो माफी मांगी है वो दबाव में आके मांगी है, खुद से नहीं मांगी। और अब तो आपको काम मिलने लग गया है, फिल्म हिट हो गई है आपकी, लेकिन लेकिन ये पब्लिक है, अगर किसी को यहां से यहां पहुंचाना जानती है तो उसको यहां से यहां लाना भी जानती है। बाकी आप मुझे बताओ दोस्तों कि आपकी क्या राय है। इस वीडियो को शेयर करना और कोई शिकायत या सुझाव देना हो तो आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।